तो गाइस मैं काफी टाइम से कहा रहा था कि टेकनेट के अनॉस्मेंट बहुती जल्द हो सकती है और टेकनेट के लिग्स भी अब बहुती ज़ाद आने लगे हैं और मैंने आपको ईवो के इविलिशन चैंपियन सिरीज के बारे में भी बताया था और आप बहुती ज़्यादा हाई चांसिस है कि टेकनेट के साथ इस एवेंट में और भी फाइटिंग गेम्स की अनॉसमेंट हो सकती है और ये चांसिस इतने ज़्यादा हाई है कि टेकनेट ट्विटर पर ट्रेंड कर रहा है तो सबसे पहले अगर आपने टेकनेट के लिक्स वाली मेरी सारी वीडियोस नहीं देखी है तो सबसे पहले वो वीडियोस जाके देखो सभी के लिंक के मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखे हैं सो कुछी टाइम पहले हम एक हैकर के गुरूप दुआरा बंडाई नामको के टाइटल्स लीक देखने को मिले थे जिसमें टेकनेट भी था और इन ही गेम्स टाइटल में ड्रैगन बॉल दा ब्रेकर्स का भी गेम था जो कि अब अनाउस हो चुका है बाकी इस गेम का ट्रेलर और रिलीज डेट भी बता दी गई है तो इस लीक वाले टाइटल गेम में एक गेम कनफरम हो जाता है जिससे हमें ये भी पता चलता है कि ये लीक और जो इनिवीडिया जीफोर्स का लीक आया था वो एकदम सच था बस रिलीज डेट को छोड़ कर क्योंकि टेकनेट इसी य हो जाए ये इंपौसिबल और ड्रैगन बाल दा ब३ॉर्स को अभी इस लिए अनॉंस कियाै क्योंकि ये गैम ट्वेटी टीवेटीट challenging आइज गेम जी में इस इवेट में अनॉंस हो जो इसलीए वो अभी अनॉंस नहीं हुह है और अभी तक डेवलेपर्स ने भी वि ये पर ट्रेंड कर रहा है मतलब समझ सकते हो टेकन कितना पॉप्लर फाइटिंग गेम है कि ये ट्रेंटर पर फाइटिंग गेम से ट्रेंड कर रहा है और जिन लोगों ने इस इवो के इवेंट से इतनी उमीद लगा रखी है कि टेकन इट अनॉंस होगा तो होगा और ये हाइप बनाने वाला भी प्लेस्टेशन है क्योंकि प्लेस्टेशन ने इवो 2022 के लिए इवो लाउंज लाइफ शो रिवील किया जिसमें वो फाइटिंग गेम्स के बारे में बात करेंगे अभी तो उन्होंने कंफर्म नहीं बताया कि इवेंट में क्या क्या अनौस होगा बस उन्हो वीडियो देख रहे होंगे तब तक ये इवेंट श्टार्ट हो चुका होगा और जैसा कि प्लेस्टेशन ने कहा कि वो फाइटिंग इमस रिलेटेड शो करने वाले हैं तो फिर चलिए जो जो गेम्स और अपडेट्स आने वाले हैं उनके बार में बात कर लेते हैं तो सब कहा जा रहा है कि इस इवेंट में दो या तिन करेक्टर्स और भी अनाउस हो सकते हैं जिसमें सबसे ज्यादा चांसिस है कि मबर्ली के करेक्टर की और ये भी सुनने को मिला है कि स्टीट फाइड शिक्स के वर्ल्ड टूर मोड के बारे में और भी इंफॉर्मेशन मिल सकती में भी वर्ल्ड टूर मोड के अधर सिटीज, कैरेक्टर्स और गेमप्ले को रिविल किया जाए और जैसा कि आपको पताई होगा कि स्टीट फैड़ 6 से 2023 में रिलीज होने वाला है बड़ स्टीट फैड़ 6 की डेट और मन्थ अभी तक रिविल नहीं हुए हैं इसके भी चानसिस है कि स्टीट फैड़ 6 की फूल रिलीज डेट इस इविल की जाए नाँ अब बात करते हैं टे refresh की सो टेकनेट बंधई नाम को इन्टरीन्मेंट के अंडर है इसलिए ऐसा कहा जा हुए कि बंधई नाम को इस इविट हुए सारे गेमस अनौंस करेगा या ड् कुछ गेम्स भी लीग कर दिया है और उस हैकर ग्रूपक के पास अभी भी बांड़रई नाम को का काफी सारा डाटा है इसलिए बांड़रई नाम को डर की वज़े से इवो के इस इवेट में गेम्स के अनौसमिट कर्ने वाला है ताकि हैकर्से और चीज़ नाली कर दे इसके बात करते हैं King of Fighters 15 की सो SNK के बारे में कहा जा रहा है कि SNK शायद कोई न्यू गेम अनौस ना करें बट King of Fighters 15 के Creator ने ये बात पहले ही बता दी थी कि वो EVO में दिखाने के लिए King of Fighters की कुछ तैयारी कर रहे हैं जिसमें कहा जा रहा है कि EVO में King of Fighters 15 की तरफ से नेक्स्ट DLC टीम रिवील हो सकती है जो में भी टीम अवेकन्ड औरोचियो अब इसके बाद बात करते हैं Mortal Kombat 12 की तो इसके बारे में कहा जा रहा है कि Mortal Kombat 12 EVO में अनौस नहीं होने वाला क्योंकि Mortal Kombat के कूर क्रियेटर एडबून ने ये पहली सब को बता दिया था कि उनके पास इस साल EVO में शो करने के लिए कुछ भी नहीं है और इस गेम में वो सबी करेक्टर्स मिल जाएंगे जिनके राइट से वार्नर ब्रिदर्स के पास है जैसे सूपरमैन, बैटमैन, बग्स बनी, हारली कुएन, टॉम एंजेरी, सागे, स्टीवन, वंडर हुमेन एंड ऐसे ही और भी मल्टी वर्स के करेक्टर्स गेम में होने हो, सो कैस ये तो थे कुछ मेजर गेम से जिनकी हाइप बहुत ही जादा है, कि ये इवो में अनौस हो सकते हैं, एंड जैसा कि मैंने आप से पहली कहा, कि ये इवेंट मेरे वीडियो डाने से पहले ही स्टार्ट हो चुका होगा, बट ऐसा कहा जा रहा है कि गेम्स की अनौस क्योंकि अगर गेम्स अनौस नहीं हुए तो गंदा वाला कटेगा सबका, बाकी थोड़ी उमीद रखेंगे कि गेम्स अनौस हो जाए, और इसके बार में अपनी राय मुझे कमेट में ज़रूर बताना, और जाते हुए ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो के लिए वीडियो